यूक्रेन से युद्ध के बीच रूस के राश्ट्रपती व्लादमिर पुतिन आज अपना सत्तरवा जनम दिन मना रहे हैं। पुतिन की गिंती पूरी दुनिया के सबसे ताकतवर नेताओं में हैं। सत्तर की उम्र में भी फिटनस में अच्छे अच्छो को मात देने वाले पुतिन की चड़ी माचो मैन की है। जो कभी शिकार पर निकल जाता है तो कभी घोडे की सवारी या बरफीले पानी की नहाने की तस्वीर तो पूरी दुनिया ने देखी है। लेकिन युक्रेइन पर हमले के बार दुनिया भर के कई देशों की आलोजना का सामना कर रहे पुतिन कैसे एक निरंकु शासक बनते चले गए और कैसे ही धेखते देखते वो दुनिया से कटते चले गए। इन सब के बारे में जानना दिर्चस पोगा। यह सब अचानक नहीं हुआ। पुतिन में करो या मरो वाले वहवार का उपजना एक लंबी कहानी है। तक कि उन्हें किसी का खौफ नहीं रहता था। उनके गली महलों में कई गैंग्स थे। उन्होंने सेमबो नाम की रूसी मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग ली। इसके बाद उन्होंने जुडों भी सीखा। जब वो 18 साल के हुए तो उन्हें जुडों में ब्लाक बेल्ट मिल गया। लिनिंगराच शहर में लीटनी प्रोस्पेक्ट रोट की एक ऐसी सड़क थी जिस पर लोग जाने से कत्राया करते थे। वो इसलिए क्योंकि इस रोट पर स्तोवियत खूफिया एजनसी के जीबी का हैट पौटर था। इसको लेकर कहा जाता था कि इसकी मारत इतनी उची है कि इससे लेंबर कैंप नजर आता है। हालाकि इन तमाम जानकारियों के बावजू 16 साल के पुतिन निल्स बिल्डिंग में इंट्री की और रिसिप्शन पर बैठे शक्स से पूछा कि वो के जीबी में कैसे शामिल हो सकते हैं। इस पर उस शक्स ने बताया कि वका कार गिरने को आ गई। उसी साल दिसंबर में एक भीर ने के जीबी की इमारत को चौतरफा घेर लिया। पुतिन ने मदद के लिए सोवियत सेना के नजदी की ठिकाने पर फोन लगाया। लेकिन उन्हें कोई जवाब नहीं मिला। खाला कि एक बार जब फोन उठा तो सामन का मजबूती से सामना नहीं किया। 90 के दशक में सोवियत संग के बिखरने के बाद पुतिन ने के जीबी को अलविदा कह दिया। हाला कि इसके बाद सेन पीटर्जबर के सुधारवादी मेयर के लिए वो फिक्सर बन गये। मेयर ने पुतिन को रूस की अर्थववस्था स बनने के बाद उन्हें उमीद थी कि वो पश्चिमी राष्टों के साथ शर्तों के आधार पर मधुर संबंद बना पाएंगे। पुतिन की चाहत थी कि पश्चिमी देश पूरिवी सोवियत छेतरों में रूस के प्रभुत्वक को स्विकार करे। हाला कि ऐसा नहीं बाद में उन्हें लगने लगा कि पश्चिमी देश रूस को तोड़ने और अलक थलक करने की कोशिश कर रहे हैं। जब जॉर्जिया के रास्टपती मिखेल सका शवीली ने एलान किया कि नेटों में शामिल होंगे तो पुतीन का गुस्सा सातवे आसमान पर पहुँच गय पुतीन ने महस पांच दिनों में ही जॉर्जिया की सेना को तभा कर डाला। जिसके बाद रास्टपती मिखेल को एक अपमान चनक एग्रिमेंट करना पड़ा। इसमें पुतीन ने सीखा कि जिसकी लाठी होती है भैस भी उसी की होती है। रूस में साल 2011 में संसत्य चुना हुए जिन में स्कैंडल के आरोप लगने लगे। उसके बाद देश में प्रोटेस्ट शुरू हुए। पुतीन ने इसके बाद ऐलान किया कि वो 2012 में भी प्रेसिडिन इलेक्शन में कैंडिडिट होंगे। पुतीन के इस ऐलान के बाद प्रोटेस्ट और तेज हो गया। ये पुतीन के कारेकाल में सबसे बड़ा प्रोटेस्ट था। पुतीन ने इस प्रदरशन के लिए ततकालिन अमेरिकी विदेश मंत्री हिलेरी क्लिंटन को जिम्मेदार ठहराया था। इससे पुतीन को ये समझ जा गया कि पश्चमी देश उसके खिलाफ खड़े ओ उठे ह तो ये थे पुतीन के कुछ अंचाहिराज। फिलाल इस वीडियो में इतना ही आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमें सेक्शन में लिख कर जरूर बताएं। और ऐसे ही तमाम हम जानकारियों के लिए सब्सक्राइब करें टीवी नाइन डिजिटल। कर दो कर दो